Namaskar vidhyarthiyo, Hari baba classes पर आपका हार्दिक स्वागत है। विद्यार्थियों, आज की वीडियो में हम कक्षा बारह की एनसीईआरटी बुक flamingo का तीसरा चैप्टर पढ़ेंगे, जिसका नाम है deep water, जो लिखा गया है विलियम ओ डगलस के द्वारा। ये जो लेसन है ये विलियम ओ डगलस की आत्मकथा से लिया गया है। इस लेसन में बताया गया है कि विलियम ओ डगलस को पानी से बहुत डर लगता है, वो पानी के अंदर जाने से डरते हैं, लेकिन आखिरकार वो हिम्मत करके इंस्ट्रक्टर लेते हैं और पानी के अंदर जाने का डर दूर करते हैं और बहुत ही अच्छे स्विमर बन जाते हैं। उनके संघर्ष की कहानी हम पढ़ेंगे कि कैसे उनको पानी से डर लगता है और किस तरीके से वो इस डर पर जीत हासिल करते हैं। यही सब कुछ हम इस लेसन में पढ़ेंगे deep water में। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, चैप्टर हमारा यहाँ से शुरू होता है। इट हैड हैपन्ड, कह रहे हैं ये तब हुआ, व्हेन आई वाज टेन और इलेवन ईयर्स ओल्ड, कह रहे हैं जब मैं दस या ग्यारह वर्ष का था। कह रहे हैं ऐसा तब हुआ जब मैं दस या ग्यारह वर्ष का था। I had decided to learn to swim, कह रहे हैं आई हैड डिसाइडेड, मैंने निश्चय कर लिया था, टू लर्न सीखने का, टू स्विम मतलब तैरना, मैंने तैरना सीखने का क्या किया, निश्चय कर लिया था या निश्चय किया। There was a pool at the Y M C A, कह रहे हैं वाई एम सी ए नाम का एक तालाब था, इन याकिमा, कह रहे हैं कि याकिमा में, कह रहे हैं कि याकिमा में एक वाई एम सी ए नाम का तालाब था। दैट ऑफर्ड, जो प्रदान करता था, एग्जैक्टली द अपॉर्चुनिटी, कह रहे हैं ठीक इसी तरह के अपॉर्चुनिटी के लिए, कह रहे हैं जो ठीक इसी तरह के अवसरों को प्रदान करता था। The Yakima river was treacherous, कह रहे हैं याकिमा नदी बहुत ही ट्रीचर्स थी, मतलब डेंजर थी, खतरनाक थी। कह रहे हैं याकिमा नदी बहुत खतरनाक थी। Mother continuously warn against it, कह रहे हैं कि जो माताजी थी वो निरंतर, कह रहे हैं इसके खिलाफ, अगेंस्ट क्या देती रहती थी, चेतावनी देती रहती थी। And kept fresh in my mind, और मेरे दिमाग को तरोताज़ा रखती थी। द डिटेल्स, कह रहे हैं कि विवरण से, कह रहे हैं कि विवरण से मेरे मन को तरोताज़ा रखती थी। ऑफ ईच ड्रोविंग, कह रहे हैं इन द रिवर, नदी में प्रत्येक डूबने वाले के विवरण को मेरे मस्तिष्क में तरोताज़ा रखती थी। आगे देखिए, but the Y M C A pool was safe, परंतु वाई एम सी ए नाम का जो तालाब था वो सुरक्षित था।
It was only two और थ्री फीट डीप, ये कह रहे हैं ये केवल दो या तीन फीट गहरा था। एट द स्वालो एंड, कह रहे हैं उथले सिरे से, स्वालो मतलब उथला, सालो मतलब उथला, कह रहे हैं उथले सिरे से ये केवल दो या तीन फीट गहरा था। एंड वाइल, और जबकि इट वाज नाइन फीट, कह रहे हैं कि ये नौ फीट डीप गहरा था। एट द अदर, कह रहे हैं कि दूसरी ओर से, जबकि ये दूसरी तरफ से नौ फीट गहरा था। The drop was gradual, the drop means ढलान, वाज मीन्स थी, ग्रेजुअल मतलब धीरे धीरे, कह रहे हैं कि धीरे धीरे ढलान थी। Got a pair of water wings, कह रहे हैं एक वाटर विंग्स का जोड़ा लिया। And went to the pool, और तालाब पर चला गया। कह रहे हैं कि मैंने वाटर विंग्स का एक जोड़ा लिया और जो है तालाब पर चला गया। वाटर विंग्स मतलब जो पानी में तैरने वाले पंख होते हैं। आई हेटेड टू वॉक, मैं चलने से नफरत करता था। नेक्ड इनटू इट, नेक्ड मतलब नंगा, इट मतलब इसमें, कह रहे हैं कि मैं इसमें नंगा चलने से नफरत करता था। And show my skinny legs, और कह रहे हैं कि मैं अपनी पतली टांगों को दिखाने से नफरत करता था। But I subdued my pride, परंतु मैंने अपने गर्व को, प्राइड को सबड्यूड किया, कहने का मतलब दबा दिया। एंड डिड इट, और मैंने ऐसा ही किया। फ्रॉम द बिगिनिंग हाउएवर, कह रहे हैं कि शुरुआत से हालांकि, आई हैड एन एवर्जन, मुझे एक अरुचि थी, टू द वाटर, पानी से। कह रहे हैं कि शुरुआत से हालांकि मुझे पानी से क्या थी, अरुचि थी। When I was in it, जब मैं इसके अंदर जाता था, कह रहे हैं जब मैं इसके अंदर जाता था तो मुझे क्या थी, पानी से अरुचि थी, हालांकि शुरुआत से। दिस स्टार्टेड, ये शुरू हो गई थी, और ये अरुचि कब से शुरू हो गई थी, व्हेन आई वाज थ्री और फोर इयर्स ओल्ड, कह रहे हैं कि ये अरुचि शुरू हो गई थी जब मैं केवल तीन या चार वर्ष का था। And father took me to the beach in California, कह रहे हैं और मेरे पिताजी मुझे कैलिफोर्निया में समुद्र के किनारे पर ले जाते थे। बीच मतलब समुद्र का किनारा। ही एंड आई, वह और मैं, स्टूड खड़े हो जाते थे, टुगेदर साथ साथ, इन द सर्फ, कह रहे हैं सर्फ का मतलब क्या होता है, समुद्र के पानी के झाग। कह रहे हैं वह और मैं साथ साथ समुद्र के झाग में खड़े हुए थे। सर्फ का मतलब समुद्र के पानी के झाग। कह रहे हैं वह और मैं साथ साथ समुद्र के पानी के झाग में खड़े हुए थे। I hung on to him, मैं उनके ऊपर लटका हुआ था। यट, फिर भी, द वेव्स नॉक्ड मी, कह रहे हैं लहरों ने, वेव्स ने, नॉक्ड मी डाउन, कह रहे हैं मुझे नीचे लुढ़का दिया, फिर भी लहरों ने मुझे नीचे लुढ़का दिया। एंड स्वेप्ट ओवर मी, और लहरें मेरे ऊपर होकर निकल गईं। I was worried in water, मैं पानी में क्या हो गया था, वरीड हो गया था, दफन हो गया था। माई ब्रीथ वाज गॉन, और मेरी सांस चली गई थी। I was frightened, मैं भयभीत था, डरा हुआ था। फादर लाफ्ड, पिताजी हंसे। But there was terror in my heart, परंतु मेरे हृदय में डर था। At the overpowering force of the waves, कह रहे हैं कि लहरों के अत्यधिक बल का, कह रहे हैं लहरों के अत्यधिक बल का, फिर भी मेरे हृदय में क्या था, टेरर था, मतलब डर था। आगे देखिए, my introduction to the Y M C A swimming pool, कह रहे हैं कि वाई एम सी ए नामक स्विमिंग पूल के साथ मेरे परिचय ने रिव्यूड, पुनर्जीवित कर दिया था अनप्लीजेंट मेमोरीज, कह रहे हैं कि दुखद स्मृतियों को, एंड स्टायर्ड चाइल्डिश फियर्स, और कह रहे हैं कि बचपन के डरों को। कह रहे हैं कि वाई एम सी ए नामक तालाब के साथ मेरे परिचय ने दुखद स्मृतियों को और बचपन के डरों को क्या कर दिया था, पुनर्जीवित कर दिया था। बट इन ए लिटिल, परंतु थोड़ी देर में, वाइल आई गैदर्ड कॉन्फिडेंस, मेरे अंदर साहस आ गया, हिम्मत आ गई। I paddled with my new water wings, कह रहे हैं कि मैंने अपने नए वाटर विंग के साथ पैडल्ड मतलब पैर चलाए। वाचिंग द अदर बॉयज़, कह रहे हैं कि दूसरे लड़कों को देख रहा था। And trying to learn by aping them, और कह रहे हैं कि और उनकी तरह तैरना सीखने की क्या कर रहा था, कोशिश कर रहा था। आई डिड दिस, और मैंने ये किया भी, टू और थ्री टाइम्स, कह रहे हैं दो या तीन बार, ऑन डिफरेंट डेज, कह रहे हैं कि अलग-अलग दिनों पर, कह रहे हैं और मैंने ये अलग-अलग दिनों पर दो या तीन बार किया था। And was just beginning to feel at ease, और अभी मैं थोड़ी आसानी महसूस करने लगा था, इन द वाटर, पानी में, व्हेन द मिस एडवेंचर हैपेंड, कह रहे हैं कि तभी जो है एक दुर्घटना घटित हो गई। I went to the pool, मैं तालाब पर गया, when no one else was there, कह रहे हैं कि जब वहाँ कोई नहीं था। द प्लेस वाज क्वाइट, कह रहे हैं कि स्थान बिल्कुल शांत था। द वाटर वाज स्टिल, और पानी भी बिल्कुल शांत था। एंड द टाइल्ड बॉटम, और कह रहे हैं कि जो बॉटम था उस पर टाइल लगी हुई थी, बॉटम पर क्या लगी हुई थी, टाइल लगी हुई थी, मार्बल लगी हुई थी। Was as white and clean, कह रहे हैं कि वह उतना ही वाइट और स्वच्छ था, कह रहे हैं कि मतलब सफ़ेद और स्वच्छ था, एज ए बाथ टब, जितना कि बाथ टब होता है। कह रहे हैं कि जो पैंदी थी तालाब की उस पर टाइलें लगी हुई थी, और कह रहे हैं कि उसका पानी उतना ही सफ़ेद और स्वच्छ था जितना कि बाथ टब होता है। कह रहे हैं कि और वह उतना ही सफ़ेद और स्वच्छ था जितना कि बाथ टब होता है।
I was timid about going in alone, कह रहे हैं आई वाज टिमिड, मैं डर रहा था, अबाउट गोइंग इन एलोन, कह रहे हैं अकेले जाने से, मैं अकेले जाने से डर रहा था। टिमिड का मतलब होता है कायर, डरपोक। So I sat on the side of the pool, इसलिए मैं तालाब के एक किनारे पर बैठ गया। टू वेट फॉर अदर्स, कह रहे हैं दूसरों का इंतज़ार करने के लिए, इसलिए मैं जो है दूसरों का इंतज़ार करने के लिए तालाब के एक किनारे बैठ गया। आगे देखिए, I had not been there long, कह रहे हैं कि मुझे ज़्यादा समय नहीं हुआ था। When I came a big bruiser of a boy, कह रहे हैं कि तभी एक पहलवान की तरह लड़का वहाँ आया। प्रोबेबली एटीन ईयर्स ओल्ड, संभवतः अठारह वर्ष का होगा। He had thick hair on his chest, कह रहे हैं कि उसकी छाती पर घने बाल थे, थिक बाल थे, कह रहे हैं कि उसकी छाती पर घने बाल थे। He was a beautiful physical specimen, वह एक सुंदर शारीरिक नमूने का था। विद लेग्स एंड आर्म्स, कह रहे हैं कि उसकी टांगें और बाहें, दैट शोड रिपलिंग मसल्स, कह रहे हैं कि और उसकी मांसपेशियां शोड, कह रहे हैं कि उभरी हुई थी। कह रहे हैं उसकी टांगों की और हाथों की जो मांसपेशियां थी, बाहों की, वो क्या थी, ऊपर उभरी हुई थी। कहने का मतलब तगड़ा हो रहा था वो। ही एल्ड, वह चीखा, हाई स्किनी, हे दुबले पतले, how would you like to be ducked, तुम्हें डुबोया जाना कैसा लगेगा। आगे देखिए, with that he picked me up, ऐसा कहकर उसने मुझे ऊपर उठा लिया। And tossed me into the deep end, और कह रहे हैं कि मुझे गहरे सिरे की ओर क्या कर दिया, टॉस्ड कर दिया, मतलब उछाल दिया। कह रहे हैं कि ऐसा कहकर उसने मुझे ऊपर उठाया और जो है गहरे सिरे की ओर उछाल दिया। I landed in a sitting position, कह रहे हैं कि मैं पानी में बैठी हुई अवस्था में नीचे गया। स्वालोड वाटर, कह रहे हैं कि पानी को चबाया, कहने का मतलब यह है पानी मेरे अंदर गया। एंड और went at once to the bottom, और कह रहे हैं कि एकदम जो है पैंदी पर पहुंच गया, पैंदी पर गया। कहने का मतलब बॉटम का मतलब क्या होता है, जो तली होती है वो पैंदी कही जाती है। तो कह रहे हैं एकदम जो है मैं पैंदी पर पहुंच गया, तले पर पहुंच गया। आई वाज फ्राइटेंड, मैं भयभीत था, बट नॉट येट फ्राइटेंड, परंतु इतना भयभीत भी नहीं था, आउट ऑफ माई विट्स, कि मैं अपनी सोचने समझने की शक्ति भी खो दूं। कह रहे हैं कि मैं भयभीत था परंतु इतना भी भयभीत नहीं था कि मैं अपने सोचने समझने की शक्ति को ना पहचान पाऊं या खो दूं। ऑन द वे डाउन, कह रहे रास्ते पर नीचे जाते समय, आई प्लान्ड, मैंने योजना बनाई, when my feet hit the bottom, जब मेरे पैर कह रहे तली को हिट करेंगे, I would make a big jump, तब मैं एक बड़ी जंप लूँगा, कम टू द सरफेस, कह रहे हैं सतह पर आने के लिए, तब मैं सतह पर आने के लिए एक बड़ी जंप लूँगा। लाई फ्लैट ऑन इट, और इस पर समतल लेट जाऊँगा। And paddle to the edge of the pool, और कह रहे हैं कि तालाब के किनारे पर आने के लिए पैर चलाऊंगा।
It seemed a long way down, कह रहे हैं कि जो नीचे जाने वाला रास्ता था डाउन वाला, वो कैसा लग रहा था, लॉन्ग लंबा, सीम्ड लग रहा था। कह रहे हैं कि जो नीचे जाने वाला रास्ता था वो लंबा लग रहा था। दोज नाइन फीट, जो नौ फीट गहरा था, वर मोर लाइक नाइनटीन, वो अब नब्बे फीट गहरा लग रहा था। And before I touched bottom, कह रहे हैं और इससे पहले कि मैं तली को छूता, my lungs were ready to burst, कह रहे हैं कि मेरे फेफड़े रेडी टू बर्स्ट, कह रहे हैं फटने के लिए तैयार हो गए। But when my feet hit bottom, परंतु जब मेरे पैर तली से लगे, I summoned all my strength, मैंने अपनी पूरी शक्ति को सम्मंड किया, मतलब एकत्रित किया, इकट्ठा किया। And made what I thought was a great spring upwards, और कह रहे हैं कि मैंने वो किया जो मैंने सोचा था, एक ग्रेट स्प्रिंग अपवर्ड्स, कह रहे हैं कि मैंने ऊपर की ओर एक तेज छलांग लगाई। आई इमेजिन्ड, मैंने कल्पना की थी, I would bob to the surface like a cork, मैंने कल्पना की थी कि मैं एक बोतल के ढक्कन की तरह उछल कर सरफेस पर आ जाऊंगा, मतलब सतह पर आ जाऊंगा। इंस्टीड, इसके बजाय आई केम अप स्लोली, इसके बजाय मैं धीरे धीरे आया। आई ओपन माई आइज़, मैंने अपनी आंखें खोली, एंड सा नथिंग, और कुछ नहीं देखा। आगे देखिए, बट वाटर, कह रहे हैं कि पानी के अलावा, कह रहे हैं पानी के अलावा कुछ दिखाई नहीं दिया। Water that had a dirty yellow tinge to it, कह रहे हैं कि पानी का जो कलर था वो कैसा हो गया था, डर्टी गंदा हो गया था, येलो पीला हो गया था। कह रहे हैं कि पानी का जो कलर था वो गंदा और पीला हो गया था। आई ग्रू पैनिकी, मैं भयभीत हो गया। आई रीच्ड अप, मैं ऊपर पहुंचा। As if to grab a rope, मैं एक रस्सी को पकड़ लूँगा। And my hands clutched only at water, लेकिन मेरे हाथों ने केवल वाटर को, कहने का मतलब पानी को क्लच्ड किया, पकड़ा। आई वाज सफोकेटिंग, मेरा दम घुट रहा था। आई ट्राई टू येल, मैंने चीखने की कोशिश की। But no sound came out, परंतु कोई भी आवाज़ बाहर नहीं निकली। Then my eyes and nose, कह रहे हैं कि फिर मेरी आंखें और नाक came out of the water, कह रहे हैं पानी से बाहर आई। कह रहे हैं फिर मेरी आंखें और नाक पानी से बाहर आई। बट नॉट माई माउथ, परंतु मेरा मुंह बाहर नहीं आया। तो विद्यार्थियों ये था deep water का पहला पार्ट जिसका मैंने हिंदी अनुवाद किया है मीन्स बाय मीन्स, और इसका दूसरा पार्ट जो है हम कल सुबह पढ़ेंगे और सुबह में मैं जो है पूरे लेसन को ख़त्म कर दूंगा दूसरे पार्ट में आपके। तो कल फिर मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। नमस्कार vidhyarthiyo, जय हिंद, वंदे मातरम।